ऊष्माधारिता को जानेंगे। ऊष्माधारिता, जब भी किसी तंत्र में ऊष्मा दी जाती है तो उसके तापमान में वृद्धि होती है, या हम कह सकते हैं कि किसी भी तंत्र को ऊष्मा देने पर उसके तापमान में वृद्धि होती है। तो यहाँ जो तापमान में वृद्धि हुई है यानी डेल्टा टी समानुपाती होगा क्यू के, क्योंकि यहाँ पर क्यू तंत्र को दी जाने वाली ऊष्मा है जिसके कारण उस तंत्र के तापमान में वृद्धि हो रही है, तो Q समानुपाती डेल्टा टी के है। तो Q बराबर हम लिख सकते हैं C delta T। तो यहाँ पर जो ये C है यह ऊष्माधारिता को शो करता है। किसी भी तंत्र का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा ऊष्माधारिता कहलाती है। ऊष्माधारिता के लिए यदि हम मात्रक लें एसआई पद्धति में तो यह मात्रक होगा जूल प्रति केल्विन, क्योंकि हमने जो सूत्र लिखा वो है C equal to Q upon delta T। तो Q यहाँ पर अवशोषित ऊष्मा को दर्शा रहा है, यानी यहाँ पे हम जूल में व्यक्त कर सकते हैं, और डेल्टा टी तापमान है जिसे हम केल्विन में व्यक्त कर सकते हैं। तो जूल प्रति केल्विन के आधार पर हम इसके मात्रक को समझेंगे। जल की ऊष्माधारिता उच्च होती है, इसका अर्थ है कि जल में तापमान बढ़ाने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी। अब हम जानेंगे विशिष्ट ऊष्माधारिता क्या होती है। तो किसी भी तंत्र का जो तापमान है, यदि हम यहाँ पर जो तंत्र ले रहे हैं उसकी एक निश्चित मात्रा ले लें, एक ग्राम पदार्थ का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने हेतु जो आवश्यक ऊष्मा की मात्रा होगी वह होगी विशिष्ट ऊष्माधारिता। तो विशिष्ट ऊष्माधारिता को हम शो कर सकते हैं C से, तो C बराबर Q upon M delta T। तो यहाँ पर जो मात्रक होगा एसआई पद्धति में वह होगा जूल प्रति केल्विन प्रति ग्राम। एक ग्राम पदार्थ की मात्रा ली गई, इसलिए यहाँ पर जो ऊष्माधारिता है ये होगी विशिष्ट ऊष्माधारिता। तो इसका मात्रक होगा जूल प्रति केल्विन प्रति ग्राम, क्योंकि जो सूत्र है वह है यहाँ पर Q is equal to C upon M delta T। तो M यहाँ पर उसकी मात्रा हो गई तो उसके ग्राम में व्यक्त करते हैं, डेल्टा T यहाँ केल्विन में व्यक्त किया जा रहा है, Q यहाँ पर ऊष्मा के रूप में है तो जूल में व्यक्त किया जा रहा है। तो इस आधार पर हम इसके मात्रक को जानेंगे जूल प्रति केल्विन प्रति ग्राम। मोलर ऊष्माधारिता, मोलर ऊष्माधारिता को सी एम से व्यक्त किया जाता है। यहाँ पर हम ये जानेंगे कि किसी भी पदार्थ का यदि एक ग्राम मोल लिया जा रहा है तो उस पदार्थ के एक मोल का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी वह होगी मोलर ऊष्माधारिता। मोलर ऊष्माधारिता को सी एम से व्यक्त करते हैं।
यहाँ सी एम बराबर होगा अवशोषित ऊष्मा बटा delta T into capital M. जो कैपिटल एम है यहाँ पर उसके मोलर द्रव्यमान को दर्शाता है। तो यहाँ जो अवशोषित ऊष्मा अपॉन डेल्टा टी है, इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं सी ऊष्माधारिता है, जिसे क्यू अपॉन डेल्टा टी से दर्शाते हैं, तो सी बटा एन। तो इसे हम लिख सकते हैं ऊष्माधारिता बटा अणुओं की संख्या, यानी ऊष्माधारिता सी और एन यहाँ अणुओं की संख्या। तो ये जो सूत्र होगा, अब हमारे पास सूत्र आया है C M is equal to C upon N. तो C M is equal to C upon N है, तो इसके लिए जो मात्रक होगा जूल प्रति केल्विन प्रति मोल। जैसा हमने विशिष्ट ऊष्माधारिता में देखा था जूल प्रति केल्विन प्रति ग्राम, यहाँ पर मोलर ऊष्माधारिता है, तो यहाँ जो मात्रक होगा एसआई पद्धति में वह है जूल प्रति केल्विन प्रति मोल। मोलर ऊष्माधारिता को हम दो भाग में बांट सकते हैं, एक होता है स्थिर आयतन पर मोलर ऊष्माधारिता और दूसरा होगा स्थिर दाब पर मोलर ऊष्माधारिता। तो स्थिर आयतन पर जो मोलर ऊष्माधारिता होगी उसे हम सी वी से व्यक्त कर सकते हैं और स्थिर दाब पर जो मोलर ऊष्माधारिता होगी उसे सी पी से व्यक्त किया जाता है। तो अब हम दोनों के मध्य क्या संबंध है इसे जानने का प्रयास करते हैं, सी पी एवं सी वी। तो इसके लिए पहले सी वी को जानेंगे, यानी स्थिर आयतन पर मोलर ऊष्माधारिता को किस प्रकार से व्यक्त किया जाता है। स्थिर आयतन पर मोलर ऊष्माधारिता, तंत्र के तापमान को एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए स्थिर आयतन पर उस तंत्र को दी जाने वाली जो ऊष्मा होगी वो होगी स्थिर आयतन पर मोलर ऊष्माधारिता, जिसे सी वी से व्यक्त किया जाता है। तो सी वी से व्यक्त करेंगे तो यहाँ पर देखिए कि स्थिर आयतन पर तंत्र पर किसी भी प्रकार का कोई बाह्य कार्य नहीं होता है, तो W बराबर होगा शून्य, क्योंकि किसी भी प्रकार का बाह्य कार्य नहीं हो रहा है तो W इक्वल टू हम शून्य मान लेते हैं। तो उष्मागतिकी का प्रथम नियम कहता है delta U equal to Q plus W। तो यदि delta U equal to Q plus शून्य लिखते हैं, यानी W इक्वल टू शून्य है, तो delta U equal to Q होगा। अब इसे हम कैसे व्यक्त कर सकते हैं, देखिए यदि सी वी व्यक्त कर रहे हैं, सी वी यानी स्थिर आयतन पर मोलर ऊष्माधारिता, C V equal to Q upon delta T, यहाँ होल ब्रैकेट करके वी लिख रहे हैं, यानी यहाँ पर स्थिर आयतन को शो करने के लिए। अब देखिए Q बराबर हमने निकाला था डेल्टा U, तो Q के स्थान पर हम लिख सकते हैं delta U upon delta T, और यहाँ भी होल करके V करना है।
अब इस सूत्र को हम कैसे परिवर्तित कर सकते हैं? C V equal to Q upon delta T whole V equal to delta U upon delta T whole V. तो ये हो गई स्थिर आयतन पर मोलर ऊष्मा धारिता। अब हम जानेंगे कि स्थिर दाब पर मोलर ऊष्माधारिता क्या है। तो स्थिर दाब पर किसी भी तंत्र का जो तापमान है वह एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए तंत्र को दी जाने वाली ऊष्मा या तंत्र द्वारा अवशोषित की जाने वाली ऊष्मा स्थिर दाब पर उसके तापमान को एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए जितनी आवश्यक ऊष्मा होगी वो होगी स्थिर दाब पर ऊष्मा धारिता, जिसे सी पी से व्यक्त करते हैं। पी यहाँ प्रेशर को शो करता है। उष्मागतिकी के प्रथम नियम को हम व्यक्त कर सकते हैं Q equal to delta U plus W। तो Q बराबर डेल्टा U minus W। यहाँ पर डेल्टा U minus, चूंकि W बराबर होता है माइनस P delta V, तो माइनस फिर minus P delta V bracket में। अब चूंकि दोनों माइनस है तो यहाँ हो जाएगा प्लस, तो delta U plus P delta V। Enthalpy परिवर्तन बराबर होता है डेल्टा H बराबर delta U plus P delta V। तो जब हम इसको लिखते हैं एंथैल्पी परिवर्तन के रूप में यानी डेल्टा H के रूप में, तो इस पूरे मान की जगह अर्थात delta U plus P delta V के स्थान पर हम लिख सकते हैं डेल्टा H। तो Q बराबर है डेल्टा H। यहाँ पर Cp चूंकि स्थिर दाब पर मोलर ऊष्माधारिता है तो Cp बराबर Q upon delta T whole P लिखना है क्योंकि स्थिर दाब है। अब इस Q के स्थान पर हम लिख सकते हैं डेल्टा H, क्योंकि हमने अभी उष्मागतिकी के प्रथम नियम के अनुसार ज्ञात किया कि Q बराबर डेल्टा H। जब हम स्थिर दाब की बात करते हैं, स्थिर दाब पर ऊष्मा धारिता की बात करते हैं, तो Q बराबर डेल्टा H है। तो उसी सूत्र को हम लिख सकते हैं कि delta H upon delta T whole P, स्थिर दाब पर मोलर ऊष्मा धारिता। दोनों सूत्र हमने देखा CP और CV के लिए। तो इन दोनों सूत्रों के आधार पर चलिए अब हम दोनों के मध्य संबंध स्थापित करते हैं। तो दोनों सूत्र को हम पहले फिर से लिखेंगे कि CV equal to क्या है। तो CV equal to यानी CV यानी स्थिर आयतन पर मोलर ऊष्मा धारिता equal to delta U upon delta T whole V। इसी तरह से हम इसे सरल करके लिख सकते हैं delta U equal to C V delta T। तो इसे हम लिख सकते हैं इक्वल टू क्यू वी के रूप में।
अब देखिए, स्थिर दाब पर यदि मोलर ऊष्माधारिता को व्यक्त किया जाए तो वो होगा C P equal to delta H upon delta T whole P. तो डेल्टा एच बराबर होगा सी पी डेल्टा टी, तो ये इक्वल टू होता है क्यू पी के। तो स्थिर दाब पर और स्थिर आयतन पर जो मोलर ऊष्माधारिता है उसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं। अब आप देखिए कि जो एंथैल्पी परिवर्तन होता है, एंथैल्पी परिवर्तन का सूत्र है डेल्टा एच बराबर delta U plus delta PV. Delta PV इसलिए लिखते हैं माने दाब आयतन कार्य में किस प्रकार से परिवर्तन हुआ। तो आदर्श गैस समीकरण के अनुसार पीवी बराबर होता है आरटी, यानी हम अगर हम एक मोल के लिए लेते हैं, एन मोल के लिए लेंगे तो PV is equal to N R T होगा। यहाँ हम एक मोल के लिए ले रहे हैं तो हम यहाँ पर पीवी के स्थान पर लिख सकते हैं आरटी। तो इस सूत्र को हम लिख सकते हैं डेल्टा एच बराबर delta U plus delta R T. तो ये जो डेल्टा आर टी है, अब इसमें से देखिए इसे हम जब थोड़ा सा और सूत्र को परिवर्तन करते हैं तो डेल्टा एच बराबर delta U plus R delta T. चूँकि डेल्टा आर टी हमने लिखा है तो आर यहाँ पर एक स्थिरांक है, गैस स्थिरांक है, तो आर में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा, तो आर डेल्टा टी लिखा गया। अब यहाँ पर जो सूत्र है वो देखिए, डेल्टा एच बराबर delta U R delta T हमने लिखा। अब जो डेल्टा एच है, डेल्टा एच के स्थान पर हम लिख सकते हैं सी पी डेल्टा टी। इसी तरह से डेल्टा यू के स्थान पर हम लिख सकते हैं C V delta T plus R delta T. तो अब सभी जगह पर आप देखिए डेल्टा टी कॉमन है, तो डेल्टा टी डेल्टा टी को हम कैंसिल कर देंगे, तो जो शेष बचता है वो है सी पी बराबर सी वी प्लस आर. तो आर इक्वल टू होगा C P minus C V. यहाँ पर जो सी पी और सी वी में संबंध हमने ज्ञात किया वह प्राप्त हुआ C P minus C V is equal to R. इसे मेयर संबंध के रूप में भी जाना जाता है।
यह मोलर ऊष्माधारिता पर आधारित है प्रश्न। 60 ग्राम एल्यूमिनियम का तापमान 36 डिग्री सेंटीग्रेड से 55 डिग्री सेंटीग्रेड करने के लिए कितने किलो जूल ऊष्मा की आवश्यकता होगी, जबकि एल्यूमिनियम की मोलर ऊष्माधारिता 24 जूल प्रति मोल प्रति केल्विन है। यहाँ पर मोलों की संख्या यदि हम एल्यूमिनियम के लिए ज्ञात करें तो 60 दिया गया इसका वेट है, अपॉन 27 एल्यूमिनियम का परमाणु भार है। तो इसके लिए डेल यहाँ पर एन की वैल्यू इस प्रकार हम ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर मोलर ऊष्माधारिता का मान 24 जूल प्रति मोल प्रति केल्विन है। तापमान में जो अंतर है।
55 माइनस थर्टी सिक्स। चूँकि 36 से टेम्परेचर को 55 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाना है तो हम अंतर निकालेंगे तो 55 माइनस थर्टी सिक्स, तो डेल्टा टी का मान प्राप्त होगा। जब Q का मान निकालेंगे तो Q बराबर होगा N into C M into delta T. N की value sixty by twenty seven into C M की value twenty four into delta T fifty five minus thirty six. हल करने पर जो मान प्राप्त होगा वह है one zero one three point three three joule.